नमस्ते, आज हम पढ़ेंगे TUM KAB JAOGE ATHITI, जो कि शरद जोशी द्वारा लिखी एक व्यंग्यात्मक कहानी है। अतिथि अतिथि का अर्थ होता है जिसके आने की कोई तिथि यानी कि कोई डेट निश्चित ना हो। अतिथि का आना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अतिथि का दो दिन या उससे ज़्यादा रुक जाना हमें खलने लगता है। इसलिए ही अतिथि को अतिथि कहा जाता है।
अबे यार यही है क्या?
हमें जानते हैं कि अतिथि देवो भव होता है, यानी अतिथि भगवान के समान होता है। लेकिन यहाँ पे दो अर्थ हैं जो हमें समझने चाहिए। पहला अर्थ, अतिथि भगवान के समान होता है। क्यों? क्योंकि उसका यह कर्तव्य, क्योंकि हमारा ये कर्तव्य है कि हम उसका अच्छे से आदर सत्कार करें जब तक वो हमारे पास आया है। और अतिथि का ये कर्तव्य है कि वो जिस जगह पर आया है तो वहाँ पे वो ठहरे नहीं बहुत समय तक और पैर पसार के ना बैठ जाए। इससे जो दूसरा व्यक्ति है वह परेशान हो जाता है, है ना। तो अब हम चैप्टर को पढ़ेंगे, लाइन टू लाइन समझेंगे और कोशिश करेंगे कि जो चैप्टर में आपको मूल बात कही गई है हम उसको जान सकें। आज तुम्हारे आगमन के चतुर्थ दिवस पर यह प्रश्न बार बार मन में घुमड़ रहा है, TUM KAB JAOGE ATHITI। तो यही होता है कि अतिथि दो दिन से ज़्यादा रुक गए तो वह हमें खलता है, हमें परेशान करता है। तो लेखक यह कहते हैं अपने मन में ही कि आज तुम्हारे यहाँ आगमन का चौथा दिन है, ठीक है, चौथा दिन है, दिवस यानी दिन, चतुर्थ यानी चौथा दिन है। और यह प्रश्न बार बार मन में घुमड़ यानी आ रहा है कि TUM KAB JAOGE ATHITI। तुम जहाँ बैठे निसंकोच सिगरेट का धुआँ फेंक रहे हो, उसके ठीक सामने एक कैलेंडर है। देख रहे हो ना, इसकी तारीखें अपनी सीमा से नम्रता से फड़फड़ाती रहती हैं। तो यहाँ पर जो लेखक हैं वो अपने मन में ही सारी बातें करते हैं और कहते हैं कि देखो अतिथि, तुम जहाँ बैठे हो और बैठकर निसंकोच, बिना संकोच के, बिना किसी संकोच किए अपना जो धुआँ है सिगरेट का वो उड़ा रहे हो, फेंक रहे हो, उसके ठीक सामने एक कैलेंडर है।
कैलेंडर को हम तिथि सूची कहते हैं। इसकी तारीखें अपनी सीमा से नम्रता से फड़फड़ाती रहती हैं, यानी कि वह दिन प्रतिदिन बदलती रहती हैं। विगत दो दिनों से मैं तुम्हें दिखाकर तारीखें बदल रहा हूँ। तो विगत दो दिनों से मैं तुम्हें दिखाकर तारीखें बदल रहा हूँ। इससे हमें ये पता चलता है कि जो लेखक है वह जानबूझ के जो कैलेंडर की जो तारीखें बदलती जा रही हैं उसको दिखा रही है, जिससे कि जो लेखक है वह इस चीज़ को स्पष्ट कर सके कि तुम कितने समय रुक चुके हो और अब तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए। तुम्हारे सतत आतिथ्य का चौथा बारी दिन पर तुम्हारे जाने की कोई संभावना प्रतीत नहीं होती है। तो यहाँ पे क्या कहते हैं कि तुम जानते हो, अगर तुम्हें हिसाब लगाना आता है कि यह तुम्हारा चौथा दिन है यहाँ पर, तुम्हारे सतत आतिथ्य का चौथा भारी दिन, पर तुम्हारे जाने की कोई संभावना प्रतीत नहीं होती है। तुम यहाँ निसंकोच, बिना किसी संकोच के आराम से बैठे हुए हो। लाखों मील लंबी यात्रा करने के बाद वह दोनों एस्ट्रोनॉट्स भी इतने समय चाँद पर नहीं रुके थे जितने समय तुम एक छोटी सी यात्रा कर मेरे घर आए हो। तो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं जो अंतरिक्ष स्पेस की यात्रा करते हैं, जो स्पेस में घूमते हैं, है ना। तो जो स्पेस में घूमते हैं, अंतरिक्ष में घूमते हैं, वो कभी भी बहुत समय तक चाँद पर नहीं रुकते हैं। अपनी यात्रा उनकी लंबी ज़रूर होती है, किंतु वह यात्रा लंबी होती है, लेकिन अपनी डेस्टिनी पे पहुँचने पर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वे जल्द से ही धरती पर लौट जाते हैं, अपने घर लौट जाते हैं। जितने समय एक छोटी सी यात्रा कर तुम मेरे घर आए हो, है ना, उससे भी कम समय में एस्ट्रोनॉट्स अपना सफ़र तय कर लेते हैं, है ना। तुम अपने भारी चरण कमलों की छाप मेरी ज़मीन पर अंकित कर चुके हो। तुमने एक अंतरंग निजी संबंध मुझसे स्थापित कर लिया है। तो इसका क्या अर्थ है? तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, इधर बोला जा रहा है कि एक बात सुनो, तुम मेरे यहाँ इतना समय तक रुक चुके हो कि तुम अपने भारी चरण कमलों की छाप मेरी ज़मीन पे अंकित कर चुके हो और तुमने मेरे साथ एक निजी संबंध स्थापित कर लिया है।
तुमने मेरी आर्थिक सीमाओं की बेंजनी चट्टान देख ली है, यानी कि मैं कितना कमाता हूँ, क्या खाता हूँ, पीता हूँ इत्यादि। और तुम मेरी काफ़ी मिट्टी खो चुके हो, यानी बहुत कुछ मेरे बारे में जान चुके हो। तुमने बहुत सारी मेरी जो पोलें हैं वो खोल ली हैं। अब तुम लौट जाओ अतिथि, तुम्हारे जाने के लिए उच्च समय अर्थात हाई टाइम है, एकदम सही समय है। क्या तुम्हें तुम्हारी पृथ्वी तुम्हारा घर नहीं पुकारता? उस दिन जब तुम आए थे, मेरा हृदय किसी अज्ञात आशंका से काँप उठा था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। जब तुम आए थे तो मेरा हृदय किसी अज्ञात आशंका से काँप उठा था। अंदर ही अंदर कहीं मेरा बटुआ काँप गया था। उसके बावजूद एक स्नेह भीगी मुस्कुराहट के साथ मैं तुमसे गले मिला था और मेरी पत्नी ने तुम्हें सादर नमस्ते की थी। तुम्हारे सम्मान में ओ अतिथि, हमने रात के भोजन को एकाएक उच्च मध्यम वर्ग के डिनर में बदल दिया था। तुम्हें स्मरण होगा कि दो सब्जियों और रायते के साथ के अलावा मीठा भी बनाया था। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर हो सकता है कि किस अज्ञात आशंका से जो लेखक है उनकी, जो लेखक है उनका जो बटुआ था काँप गया था। तो उनका हृदय और उनका बटुआ किस अज्ञात आशंका से काँप गया था? तो हुआ क्या, जब तुम आए थे तो यह अज्ञात आशंका थी कि जो मेरा सारा पैसा है वो ख़त्म हो जाएगा, तुम मेरा खूब खर्चा करवाओगे। उसके बावजूद भी उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक स्नेह भीगी यानी प्यार से भरी मुस्कुराहट के साथ जो लेखक हैं उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी जो अपनी मुस्कुराहट है चेहरे पर लिए मैं तुमसे गले मिला था और मेरी पत्नी ने यानी लेखक की पत्नी ने तुम्हें सादर नमस्ते की थी। अब तुम्हारे सम्मान में होती थी, हमने रात के खाजन खाने को, जो रात का भोजन होता है जिसे हम डिनर कहते हैं, एक उच्च मध्यम वर्ग का डिनर बना दिया था। तो उच्च मध्यम वर्ग का डिनर यानी जो मिडिल और हाई क्लास खाते हैं, तो वो डिनर में बदल दिया था। मुझे याद है कि दो सब्जियां थी, रायता था और उसके अलावा एक मीठा भी हमने बनाया था। इस सारे उत्साह और लगन के मूल में एक आशा थी। आशा थी कि दूसरे दिन किसी रेल से एक शानदार मेहमान नवाजी की शाह की छाप अपने हृदय में लिए तुम लौट जाओगे। तो यहाँ पे क्या कहते हैं कि आशा थी हमें कि तुम, हम जो तुम्हारा इतना आदर सत्कार कर रहे हैं तो एक अच्छी शानदार मेहमान नवाजी की छाप अपने हृदय में लिए तुम चले जाओगे। अगले किस किसी दूसरे दिन तुम चले जाओगे। हम तुमसे रुकने का आग्रह करेंगे, मगर तुम नहीं मानोगे और एक अच्छे अतिथि की तरह चले जाओगे। तो अतिथि जब आता है तो उसे जाना भी चाहिए, पर तुमने ऐसा नहीं किया, ऐसा नहीं हुआ। दूसरे दिन भी तुम अपनी अतिथि सुलभ मुस्कान लिए, अतिथि जैसी मुस्कान लिए घर में बने रहे। हमने अपनी पीड़ा पी ली। क्या पीड़ा थी कि तुम गए नहीं अतिथि, है ना, और प्रसन्न बने रहे। स्वागत सत्कार के जिस उच्च बिंदु यानी कि जो हम हाई पीक पर पहुँच गए थे, अब हमने वहाँ से उतरना भी शुरू कर दिया था। तो जो हमने पहले लंच और फिर डिनर, फिर लंच होता है, फिर दोपहर का खाना होता है, फिर डिनर होता है। ये जो हमने इतना पंक्चुअल बन गए थे ना हम कि लंच का खाना, फिर बीच में जब दोपहरी का खाना, फिर रात का खाना। तो अब हमने क्या किया, दोपहर के भोजन को लंच की गरिमा दे दी थी, यानी लंच जो हम करते थे सुबह, अब वो नहीं किया और केवल दोपहर ही हमने खाना खाया। हम तीन समय खाना खाते हैं, देखो कई घरों में खाया जाता है लंच, फिर दोपहर का खाना का खाना और फिर डिनर। तो अब जो लंच था कई घरों में नहीं करते, लोगों के पास इतना समय नहीं होता तो वो लंच नहीं करते और सीधा वो दोपहर का खाना करते हैं। तो जब हमने लंच था उसकी जो गरिमा थी वो दोपहर के जो दो लंच की जो गरिमा थी वो दोपहर के खाने को दे दी थी। तो दोपहर के भोजन को लंच की गरिमा प्रदान की, यानी कि जो लंच हम सुबह सुबह करते थे अब वो नहीं किया और दोपहर का ही खाना हमने किया और दोपहर के खाने को हमने लंच कहा। और रात को तुम्हें सिनेमा दिखाया, मूवी दिखाया। हमारे सत्कार का यह आखिरी छोर है, यानी कि ये आखिरी हमारा, आप कह सकते हो कि पीक आखिरी स्टेज है जिससे आगे हम किसी के लिए नहीं बढ़े, यानी उसके बाद हम अपने पे उतर आएँगे और फिर हम किसी का सम्मान आदर नहीं करेंगे। इसके तुरंत बाद भावभीनी विदाई का वह भीगा हुआ क्षण आ जाना चाहिए था। अब तुम विदा होते और हम तुम्हें स्टेशन तक छोड़ने आते, पर तुमने ऐसा नहीं किया। तीसरे दिन की सुबह तुमने मुझसे कहा, मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूँ। ये एक यह आघात अप्रत्याशित था। तो तीसरे दिन हुआ क्या, तुमने कहा कि मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूँ। ये आघात, ये जो तुमने कहा था ये बहुत अप्रत्याशित था। यह आघात अप्रत्याशित था और इसकी चोट मार्मिक थी। इसकी चोट मार्मिक थी यानी कि बहुत दर्दनीय थी।
तुम्हारे सामीप्य की वेला एकाएक रबर की तरह खींची जा रही थी, यानी कि तुम्हार, तुम यहाँ पर एक के बाद एक के बाद एक ऐसे इतने लंबे समय से तीसरा दिन आ गया था, यहीं पे रुके हुए हो, जा ही नहीं रहे हो। तुम्हारे सामीप्य की वेला रबर की तरह खींची थी, यानी कि जो तुम्हारा हमारे घर में रुकने का समय है वो बढ़ता जा रहा था। इससे हम्म, इसका मुझे अनुमान न था। पहली बार मुझे लगा कि अतिथि सदैव देवता नहीं होते हैं, वह मानव और थोड़े अंशों में राक्षस भी हो सकते हैं, यानी कि वे कई बार राक्षस की तरह भी आपको लगेंगे जब वह मतलब जाने का नाम नहीं लेते हैं। किसी लॉन्ड्री पर दे आते हैं, मैंने कहा। तो लेखक कहते हैं कि इसको लॉन्ड्री में दे आते हैं, जल्दी धुल जाएँगे। मैंने कहा, मन में एक विश्वास था कि इन्हें जल्दी जाना होगा, शायद इसलिए ऐसा कर रहे हैं, अपने कपड़े धुलवा रहे हैं। कहाँ है लॉन्ड्री, चलो चलते हैं। तो कहाँ है लॉन्ड्री, किसने कहा? ये अतिथि ने कहा। और चलो चलते हैं, ये किसने कहा? मैंने कहा, यानी लेखक ने कहा। और अपनी सहज बनियान, सहज बनियान होती है जो ज़्यादातर मैं पहना करता था, पर औपचारिक कुर्ता डालने लगा। तो जो उनकी बनियान थी उसके ऊपर एक औपचारिक एक फॉर्मल सुंदर सा वो कुर्ता डालने लगे। कहाँ जा रहे हैं, पत्नी ने पूछा। इनके कपड़े लॉन्ड्री पर देने हैं, मैंने कहा। मेरी पत्नी की आंखें एकाएक बड़ी हो गईं। तो इसका क्या अर्थ था? वह चौंक गई। आज से कुछ बरस पूर्व उन उनकी ऐसी आंखें देख मैंने अपने अकेलेपन की यात्रा समाप्त कर बिस्तर खोल दिया था। अर्थात कि पहले जब इनसे शादी की थी तो उससे पहले जब यही मैंने आ, इनकी आंखें देखी थी, अपनी पत्नी को कहते हैं, तो इनकी आंखें देखकर ही मैंने इनको अपने घर में प्रवेश करवाया, इनसे शादी करी, इनसे विवाह किया और अपने अकेलेपन की यात्रा समाप्त कर बिस्तर खोल दी, यानी कि साथ इनके साथ समय बिताने लगा, इनके साथ रहने लगा। पर अब जब आज वही आंखें बड़ी होती हैं तो मन छोटा हो जाता है, बुरा लगता है। वह इस आशंका और भय से बड़ी हुई थी कि अतिथि अधिक दिनों ठहरेगा। और आशंका निर्मूल ना थी, निर्मूल यानी कि बेवजह ना थी। अतिथि तुम जा नहीं रहे, लॉन्ड्री पर दिए कपड़े धुलकर आ गए हैं, जो लॉन्ड्री में कपड़े दिए थे वो धुलकर आ गए हैं, और तुम यही हो, यानी कि तुम अभी भी जाने का नाम नहीं ले रहे हो। तुम्हारे भरकम शरीर से सलवटें पड़ी चादर बदली जा चुकी है, यानी कि जो चादर जिस पे तुम सोए थे वो बदल दी गई है और तुम यही हो। तुम्हें देखकर फूट पड़ने वाली मुस्कुराहट धीरे धीरे फीकी पड़कर लुप्त हो गई है। तो पहले जब तुम आए थे बड़ा हम हंसते मुस्कुराते थे, वो सब खत्म हो गया है। ठहाकों के रंगीन गुब्बारे जो कल तक कमरे के आकाश में उड़ते थे, यानी कि कमरे में भरे रहते थे, अब दिखाई नहीं देते।
और आगे लेखक कहते हैं, बातचीत की उछलती हुई गेंद चर्चा के क्षेत्र से सबके सभी कोनलों से टप्पे खाकर फिर सेंटर पर आ गए, यानी कि जो बातचीत है इधर से उधर, इधर से उधर, इधर से उधर हो हो करके फिर अब सेंटर पे आ गई है और ना अब तुम उसे उठा रहे हो, ना मैं उसे उठा रहा हूँ, तो ना तुम ना मैं, है ना। अब इसे न तुम हिला रहे हो ना मैं। कल से मैं उपन्यास पढ़ रहा हूँ और तुम फिल्मी पत्रिका के पन्ने पलट रहे हो। शब्दों का लेन देन मिट गया है और चर्चा के विषय चुक गए हैं। परिवार, बच्चे, नौकरी, फ़िल्म, राजनीति, रिश्तेदारी, तबादले, पुराने दोस्त, परिवार नियोजन, महँगाई, साहित्य और यहाँ तक कि आँख मार मार कर अपनी पुरानी प्रेमिकाओं का भी ज़िक्र कर लिया। तो सारी जो बातें हैं हो गई हैं। कौन कौन सी बातें हो गई? परिवार, बच्चे, नौकरी, फ़िल्म, राजनीति, रिश्तेदारी, तबादले, पुराने दोस्त, परिवार नियोजन, महँगाई, साहित्य और यहाँ तक कि जो उन्होंने आँख मार मार के पुरानी प्रेमिकाओं की भी बातें थी, ज़िक्र था, वो कर लिया था। और अब एक चुप्पी है। अब एक चुप्पी यानी कि ना तुम बात आगे बढ़ा रहे हो ना मैं, हम सब चुप बैठे हुए हैं, है ना। आगे क्या है देखो, आ, आगे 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 आगे, हाँ यहाँ पे हम हैं। सौहार्द अब शनि शनि बोरियत का रूप रूपांतरित हो रहा है, यानी कि अब धीरे धीरे जो हमारी बातें हैं वो बोरियत वाली बातों में बदल रही हैं। भावनाएँ गालियों का रूप ले रही हैं, जो पहले हम इतने हँसी मजाक कर रहे थे वो सब अब गालियों का रूप ले रहे हैं। पर तुम जान ही रहे हो किस अदृश्य गोंद ने तुम्हारा से तुम्हारा व्यक्तित्व यहाँ चिपक गया है, यानी कि तुम यहाँ पे किस गोंद से, किस ग्लू से चिपक गए हो जो तुम्हें यहाँ से उठने नहीं दे रही है। इस भेद को सब परिवार में हम समझ नहीं पा रहे हैं। बार बार यह प्रश्न उठ रहा है, TUM KAB JAOGE ATHITI? कल पत्नी ने धीरे से पूछा, कब तक टिकेंगे ये? मैंने कंधे उचका दिए, क्या कह सकता हूँ, है ना। आगे, मैं तो आज खिचड़ी बना रही हूँ, है ना, हल्का खाना बना रही हूँ। अब सत्कार की ऊष्मा समाप्त हो रही है, यानी कि जो हीट थी वो ख़त्म हो रही है। डिनर से चले थे, खिचड़ी पर आ गए थे, अब भी अगर तुम नहीं गए अतिथि तो हमको उपवास पर आना पड़ेगा, यानी कि हमें तो व्रत लेना पड़ेगा। तुम्हारे मेरे संबंध एक संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं। तुम तुम्हारे जाने का यह चरम क्षण है, तुम जाओ ना अतिथि, चले जाओ, सब वो कहते हैं। आगे, तुम्हारे यहाँ अच्छा लग, तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा है, मैं जानता हूँ। दूसरों के यहाँ अच्छा लगता है तो लेखक कहते हैं दूसरों के यहाँ अच्छा लगता है, मैं ही जानता हूँ। अगर बस चलता तो सभी एक दूसरे के यहाँ रहते, पर ऐसा नहीं हो सकता। अपने घर की महत्ता के गीत इसी कारण गाए जाते हैं। होम को इसी कारण स्वीट होम कहा जाता है। तो घर को स्वीट होम क्यों कहा जाता है? जैसे कि दूसरों के घरों की स्वीटनेस को ना काटे, जैसे यहाँ पर जो मेहमान हैं वो इनके घर की स्वीटनेस काट रहे हैं, वैसे ही इसी वजह से अपने घर को स्वीट होम कहा जाता है। तुम्हें यह अच्छा लग रहा है, पर सोचो प्रिय, शराफत भी कोई चीज़ होती है और गेट आउट भी कोई वाक्य है जो बोला जा सकता है। अब आगे है, अपने खर्राटों से एक और रात गूंजायमान के बाद कल जो किरण तुम्हारे बिस्तर पर आएगी वह तुम्हारे यहाँ आगमन के पाँच के बाद पांचवा सूर्य की परिचित किरण होगी। तो यहाँ पे कहते हैं अपने खर्राटों से एक और रात गूंजे यानी कि अपने खर्राटे मारकर तुम एक रात और जो कमरे में गूंजेगी ना खर्राटों की, तो उस रात के बाद की जो अगला दिन होगा वह तुम्हारे आगमन का पांचवा दिन होगा। आशा है कि वह तुम्हें चूमेगा, यानी वह जब आएगा और तुम यहाँ से चले जाओगे, तुम घर लौट जाओगे और सम्मानपूर्ण निर्णय ले लोगे। सम्मानपूर्ण यानी कि जिसमें तुम्हारा सम्मान होगा। मेरी सहनशीलता की वह अंतिम सुबह होगी, उसके बाद मैं स्टैंड नहीं कर सकूँगा और लड़खड़ा जाऊँगा। मेरे अतिथि, मैं जानता हूँ कि अतिथि देवता होता है, पर आखिर मैं तो मनुष्य हूँ ना। तो वो कहते हैं कि तुम देवता हो, अतिथि हो, पर मैं मनुष्य हूँ। मैं कभी, मैं कोई तुम्हारी तरह देवता नहीं हूँ और एक देवता मनुष्य कभी अधिक समय साथ नहीं रह सकते हैं। इसी वजह से जब गणेश जी आते हैं तो वो कुछ समय बाद चले जाते हैं बिना रुके दादा। देवता दर्शन देकर लौट जाते हैं। तुम लौट जाओ अतिथि, इसी में तुम्हारा देवत्व यानी तुम्हारा जो देवपन है, जो तुम्हारा देवत्व है वो सुरक्षित रहेगा। ये मनुष्य अपनी वाली पे उतर है, उससे पूर्व तुम लौट जाओ। उफ, TUM KAB JAOGE ATHITI। तो ये पूरा चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हो गया, अच्छे से हो गया, बिल्कुल आपको समझ में भी आ गया होगा। तो धन्यवाद।